नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। आज हम पंडिता रमाबाई के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। हम आज उनके फेमिनिज्म और Gender पर विचार को जानने की कोशिश करेंगे। पंडिता रमाबाई पहली ऐसी भारतीय महिला हैं जिन्होंने नारीवादी चिंतन को सामने रखा और साथ ही साथ जो भारतीय महिलाओं के द्वारा भेदभाव फेस किया जा रहा था हमारे इंडियन सोसाइटी में, उसके खिलाफ इन्होंने लड़ने की कोशिश की और कुछ हद तक ये कामयाब भी रही। इनके बारे में डिस्कस करने से पहले मैं यहाँ एक आपको डिस्टिंक्शन बता दूँ। रमाबाई के नाम से हमारे भारतीय इतिहास में बहुत अहम महिलाएँ हुई हैं, जिनमें से तीन सबसे महत्वपूर्ण हैं। ये जो पंडिता रमाबाई हैं जिनके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं, उनका बचपन का नाम रमाबाई डोंगरे भी था, जिनको मैं यहाँ सर्कल कर रहा हूँ। ये हैं पंडिता रमाबाई। रमाबाई के नाम से दो और भी महिलाएँ हैं जिनसे पंडिता रमाबाई को हम कंफ्यूज कर लेते हैं। सबसे पहली है रमाबाई अंबेडकर। रमाबाई अंबेडकर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की पहली पत्नी थी और ये भी इनका भी बहुत अहम योगदान होता है हमारे भारतीय इतिहास में। साथ ही साथ एम जी रनाडे एक बहुत बड़े पॉलिटिशियन और एक बहुत बड़े कदावर नेता इंडियन नेशनल कांग्रेस के, और साथ ही साथ ये जस्टिस भी रहे थे हाईकोर्ट के, बॉम्बे हाई कोर्ट के, एम जी रनाडे, महादेव गोविंद रनाडे। उनकी जो दूसरी पत्नी थी उनका भी नाम रमाबाई ही था, उनका नाम रमाबाई रनाडे था। इन्होंने भी महिला के उत्थान के लिए बहुत ही अहम योगदान दिए हैं, जिनकी चर्चा हम कभी बाद में करेंगे। तो आपको पंडिता रमाबाई को इन दोनों से कंफ्यूज नहीं करना है। पंडिता रमाबाई ये हैं जिनके बारे में आज हम डिस्कस कर रहे हैं। लेकिन एक फैक्ट आप और जान जाइए, एम जी रनाडे जो थे वह पंडिता रमाबाई को काफी ज्यादा सपोर्ट करते थे, क्योंकि पंडिता रमाबाई के काम ही ऐसे थे, उन्होंने महिलाओं के उत्थान के लिए ऐसे ऐसे काम किए कि कोई भी उनका समर्थन करेगा। लेकिन हाँ, कुछ जो रेडिकल थे जैसे तिलक, वह पंडिता रमाबाई का सपोर्ट नहीं करते थे कुछ इश्यूज पर आकर, जिसको हम आगे डिस्कस करेंगे। तो पंडिता रमाबाई का जन्म हुआ था, पंडिता रमाबाई डोंगरे के नाम से इनका जन्म 23 अप्रैल अठारह को केनरा कर्नाटका में हुआ, जिसका अभी का नाम करावली है। आपको इस फैक्ट को याद रखना है। पंडिता रमाबाई ने अपने अधिकांश समय बचपन के महाराष्ट्र में बिताए और इसीलिए बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज कर जाते हैं कि पंडिता रमाबाई का जन्म महाराष्ट्र में हुआ था, लेकिन ये फैक्ट नहीं है। उनका जन्म कर्नाटका में हुआ था और ये प्रश्न एक बार पूछा भी जा चुका है। पंडिता रमाबाई बहुत ही भाग्यशाली महिला थी, क्योंकि जब हम जब बात कर रहे हैं नाइनटीन सेंचुरी की, उन्नीसवीं शताब्दी की, उस समय भारत में क्या होता था कि बहुत ही कम उम्र में अपने बेटियों की शादी करा दिया करते थे लोग और फिर बाद में उन्हें माँ बनने पर मजबूर किया जाता था। लेकिन पंडिता रमाबाई के जो पिता थे अनंत शास्त्री डोंगरे, जो कि एक संस्कृत के अध्यापक थे महाराष्ट्र में और बहुत एक उदारवादी व्यक्ति थे, इन्होंने अपनी बेटी के साथ ऐसा नहीं किया। इन्होंने अपनी बेटी को पूरी बेहतर तरीके से जितना शिक्षा देना चाहिए था उन्होंने दिया और इसीलिए पंडिता रमाबाई बहुत ही तेज थी। उनका इंटेलेक्चुअलिटी इतना ज्यादा डेवलप था कि मैं क्या बताऊं। और संस्कृत की तो मानिए कि वह विद्वान थी, मराठी भी उनको आता था, संस्कृत भी आता था, अंग्रेजी पर भी उनकी अच्छी कमांड थी, तो उन्हें काफी ज्यादा नॉलेज था। साथ ही साथ नॉलेज के साथ उन्होंने भारतीय समाज को एक्सपीरियंस भी किया था। तो ज्ञान और अनुभव जब साथ में आए तो पंडिता रमाबाई का जो फेमिनिस्ट जो चिंतन है वह सामने उभर कर आता है, जिसके बारे में मैंने यहाँ पे डिस्कस किया है कि उनका जो नारीवादी चेतना है, नारीवादी चेतना का आधार क्या है? तो नारीवादी चेतना का आधार है उनका अपना ज्ञान और साथ ही साथ उनका अनुभव जो कि समाज के प्रति रहा। उन्होंने देखा कि भारतीय महिलाओं के साथ किस प्रकार से दुर्व्यवहार हो रहा है, किस प्रकार से उनके साथ बदसलूकी की जाती है, किस प्रकार से उनका शोषण हो रहा है। ये अनुभव और साथ में अपना ज्ञान, इसे जोड़कर उन्होंने अपने नारीवादी चेतना का विकास किया और हमारे सामने एक नारीवादी चिंतन रखा और कई ऐसे सराहनीय काम किए महिलाओं के लिए जिनसे उनकी स्थिति बेहतर हो सके। यहाँ एक चीज मैं और आपको बताना चाहूंगा, इनके माता पिता की मृत्यु हो जाती है और उसके बाद ये कलकत्ता आ जाती हैं 1870 के दशक में अपने भाई के साथ। वहां पर इनको संस्कृत पर बोलने के लिए बुलाया जाता है कलकत्ता में, और संस्कृत पर इनके ज्ञान को देखते हुए वहां के कुछ बुद्धिजीवियों ने, कुछ प्रतिष्ठित लोगों ने उन्हें सरस्वती का खिताब दिया, सरस्वती का टाइटल दिया, मतलब ज्ञान की देवी। और वहीं पर कोलकाता में ही इनकी मुलाकात केशव चंद्र सेन से होती है, जो कि ब्रह्मो समाज के एक अहम मेंबर थे। ब्रह्मो समाज के बारे में आप सब जानते हैं, राजा राम मोहन रॉय इनके संस्थापक हैं और केशव चंद्र सेन ने ही इन्हें सलाह दिया कि आपको वेदों को पढ़ना चाहिए, आपको एंशियंट जो लिटरेचर्स है हमारे धर्म से जुड़े हुए उसको पढ़ना चाहिए। आप इस बात को ध्यान रखें क्योंकि इससे काफी काफी सारी चीजें निकलकर सामने आएंगी। यहीं पर इनकी मुलाकात विपिन बिहारी मेधावी से होती है, जो कि एक वकील होते हैं और साथ ही साथ ब्रह्मो समाज के एक एक्टिव मेंबर भी होते हैं। ये वैश्य जाति से बिलोंग कर रहे होते हैं, लेकिन पंडिता रमाबाई जो हैं उनका जो विचार था वह नैरो नहीं था, संकीर्ण सोच वाली महिला नहीं थी, इसीलिए जातियों के बेड़ियों को तोड़ते हुए इन्होंने बिपिन बिहारी मेधावी से विवाह कर लिया। लेकिन ये विवाह काफी ज्यादा सफल नहीं रहा और इनके लिए काफी दुखद भी रहा, क्योंकि 19 महीने बाद ही इनकी पति की मृत्यु हो गई। बिपिन बिहारी मेधावी का स्वर्गवास हो जाता है और 19 महीनों के दरमियान ही इनकी एक बेटी भी होती है जिनका नाम होता है मनोरमा। तो अब की स्थिति ऐसी रही, उस समय की स्थिति मैं बता रहा हूं कि अब इनके पति की मृत्यु हो गई और एक बेटी भी साथ में है। तो इन्होंने डिसाइड किया कि क्यों ना मैं अपने होम टाउन, जहां उन्होंने बचपन के अपने अधिकांश दिनों को बिताया था पूना में, वहां चली जाऊं और वहां के कुछ समाज सुधारकों के साथ मिलकर महिलाओं के उत्थान के लिए कुछ कार्य करूं। उन्होंने वहां के समाज सुधारकों से बात किया पूना में और वहां के समाज सुधारक काफी ज्यादा प्रसन्न हुए और उन्होंने स्वागत किया पंडिता रमाबाई का कि ठीक है, आप आए और हमारे साथ कार्य करें। और वह ऐसा ही करती हैं, जाती हैं और वहां सबसे पहली बात ये रखती हैं कि आखिर महिलाओं के साथ डिस्क्रिमिनेशन क्यों हो रहा है। तो महिलाओं के साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है क्योंकि हमने पहले ही से Gender रोल्स को फिक्स कर दिया है, रिजिड Gender रोल्स है। हमने लिंग के आधार पर कामों को बांट दिया है कि महिलाओं का काम है सिर्फ बच्चों को जन्म देना, उनको पालना पोसना, नौकरियां नहीं कर सकती, घर के बाहर नहीं जा सकती, और उन्हें विवश किया जाता है कि उन्हें पुरुषों पर ही डिपेंडेंट रहना होगा, निर्भर रहना होगा अपने आर्थिक जरूरतों के लिए। और ये जो फिनेंशियल डिपेंडेंस है पुरुषों पर, इसके कारण पैट्रियार्की का जन्म होता है, पितृसत्तात्मक समाज का जन्म होता है और इसी के कारण Gender इनइक्वालिटी आती है। अब वह देखिए, कड़ियों को जोड़ते जाइएगा। रिजिड Gender रोल्स के कारण पैट्रियार्की है, पैट्रियार्की के कारण Gender इनइक्वालिटी है, लेकिन ये पैट्रियार्की आई कैसे? तो पंडिता रमाबाई जो हैं वह हिंदू शास्त्रों को, जो हिंदू एंशियंट लिटरेचर्स हैं धर्म से जुड़े हुए, उन्हें जिम्मेदार ठहराती है। कहती है कि आज जो महिलाओं की जो स्थिति है हमारे भारत में, उसके जिम्मेवार जो हमारे धर्म से जुड़े हुए जो पुस्तक हैं, जैसे कुछ उपनिषद हैं और जैसे मनुस्मृति है, उसके कारण जाति व्यवस्था आई और जाति व्यवस्था आई और साथ ही साथ पितृसत्तात्मक समाज भी आया। और उन्हीं हिंदू शास्त्रों, उन्हीं हिंदू पुस्तकों के कारण महिलाओं की स्थिति बद से बदतर होती जा रही है।
तो पेट्रियार्की के लिए वह उपनिषद और मनुस्मृति और तमाम और भी कई हिंदू रिलीजियस बुक्स को जिम्मेदार ठहराती हैं। और उनका हिंदुत्व से, हिंदुत्व नहीं बोलना चाहिए, Hindutva is not good word, उनका हिंदुइज्म से विश्वास उठ जाता है और वह जो है वह क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट हो जाती हैं। अठारह सौ तिरासी में वह एक क्रिश्चियन बन जाती हैं और उनको फिर मैरी रामा के नाम से जाना जाता है जब वह क्रिश्चियन में कन्वर्ट कर जाती हैं। तो इन्होंने तो रिलीजियस बुक्स को जिम्मेदार ठहराया था Gender इनइक्वालिटी के लिए, जो कि सही नहीं है। एक दो पुस्तकों को छोड़ दिया जाए तो हमारा जो भारतीय जो चिंतन है, जो हमारे धार्मिक जो पुस्तकें हैं, उसमें बहुत महान महान महिलाएँ हुई हैं, शिक्षित महिलाएँ हुई हैं। तो इस बात से मैं इत्तेफाक नहीं रखता। और भी बहुत हमारे ऐसे चिंतक थे उस समय समाज में, जैसे तिलक, इस बात से इत्तेफाक नहीं रखते थे कि कि उपनिषद के कारण और वेदों में ऐसा कुछ दिया गया है जिससे महिलाओं की स्थिति खराब हुई है। और इसीलिए बहुत सारे जो लोग थे, बहुत सारे चिंतक थे उस टाइम में, जो नेशनलिस्ट थे, राष्ट्रवादी चिंतक थे, इनका समर्थन नहीं करते थे। और यह क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट कर गई, यह एक क्रिश्चियन बन गई। इसीलिए तिलक और जो भी राष्ट्रवादी लोग थे इनके समर्थन को वापस ले लिया, इनसे समर्थन को। इसके बारे में और थोड़ा डिस्कस करेंगे हम लोग। तो कुल मिलाकर ये क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट कर जाती है। साथ में आपको एक चीज और देखना है कि इन्होंने देखा कि हमारे इंडियन सोसाइटी में हायरार्की है विमेन्स की। इनका ये भी मानना था, उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको Gender इक्वालिटी को एस्टैब्लिश करना है तो Gender इक्वालिटी को एस्टैब्लिश करने के लिए सबसे पहले आपको कास्ट सिस्टम को हटाना पड़ेगा। बिना जाति व्यवस्था को समाप्त किए हुए, बिना जाति के आधार पर समानता लाए हुए आप लिंग के आधार पर समानता को जो है स्थापित नहीं कर सकते, क्योंकि अगर लिंग के आधार पर समानता होगी भी तो जातियों के आधार पर महिलाओं के साथ भेदभाव किया जाएगा। तो इसीलिए यह कहती थी कि दोनों पैरेलल चलने चाहिए, Gender इक्वालिटी और साथ ही साथ कास्ट बेस्ड इक्वालिटी। और बिल्कुल कास्ट बेस्ड इक्वालिटी और Gender इक्वालिटी दोनों होना ही चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है। साथ में ये भी कहती हैं, वेदों के बारे में बताती हैं कि वेदों में तो ऐसा लिखा हुआ था कि कास्ट सिस्टम जो है वह मेरिट के बेसिस पर हुआ करता था, मेरिट और ऑक्यूपेशन। मतलब जन्म के आधार पर ऐसा नहीं था कि ब्राह्मण का बेटा ब्राह्मण ही होगा, क्षत्रिय का बेटा क्षत्रिय ही होगा। जिसकी जो ऑक्यूपेशन होगी, जो काम व्यक्ति करेगा और जो उसके पास मेरिट होगा, उसके हिसाब से उसकी जाति तय होगी। लेकिन बाद में पंडिता रमाबाई कहती हैं कि इस सिस्टम को जो है करप्ट कर दिया गया और बाद में बर्थ के आधार पर जो जातियाँ हैं वह तय होने लगी और ये जो सिस्टम है यह डिस्क्रिमिनेटरी बन गया। यह सिस्टम जो है डिस्क्रिमिनेशन करने लगा समाज में। साथ ही साथ वह हमारे पैट्रियार्कियल सोसाइटी में विमेन की एक हायरार्की देखती है। विमेन का एक हायरार्की बना हुआ है। हायरार्की कैसे है? तो ऊपर से नीचे तक टॉप में कौन सी महिलाएँ रहेंगी, यहाँ कौन सी महिलाएँ रहेंगी, इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे टॉप, सबसे ज्यादा इज्जत किसको दी जाती थी? एक सौभाग्यवती को। सौभाग्यवती एक ऐसी महिला जिसका पति जिंदा है और साथ ही साथ वह एक बेटे की माँ है। बेटे की माँ, इस चीज को ध्यान रखिएगा। दूसरे स्थान पर ऐसी महिलाएँ थीं जिनको बेटी है या तो फिर कोई बेटा नहीं है, है ना, या फिर कोई बच्चा नहीं है, लेकिन हस्बैंड जिंदा है, तो ऐसी महिलाओं के दूसरे पोजीशन पे रखा जाता था। तीसरे पोजीशन में ऐसी महिलाएँ थीं या तो जो बांझ थीं जिनके कोई बच्चे नहीं थे, या तो फिर जो विधवाएँ थीं, और इनकी स्थिति सबसे बदतर थी। और इनमें भी अगर देखा जाए तो इनमें भी सब हायरार्की थी। जो चाइल्ड विडो हुआ करती थी, जो कम उम्र में जो विधवा बन जाती थी, उनकी स्थिति तो बद से बदतर थी। उनके साथ इतना दुर्व्यवहार हुआ करता था कि आप सोच भी नहीं सकते। और साथ ही साथ पंडिता रमाबाई कहती हैं कि ये जो विडो के साथ जो दुर्व्यवहार हो रहा है, इसके साथ साथ और भी कुछ इविल्स हैं हमारे समाज में, जैसे चाइल्ड मैरिज, जैसे पोलीगैमी, मतलब एक पुरुष बहुत सारे विवाह कर रहा है, और साथ ही साथ फोर्स विडोहुड, मतलब जो विधवाएँ हैं उनको फोर्स किया जाता है, उनको बलपूर्वक कहा जाता है कि तुम विवाह नहीं कर सकते, जबकि कानून था जो विधवा है वह पुनर्विवाह कर सकती थी, लेकिन समाज जो है उनको फोर्स करता था। तो ये तीन चार चीजें सबसे पहले ये आइडेंटिफाई करती हैं। सबसे पहले तो जो विडोज हैं उनके हक के लिए लड़ाई करती हैं, और साथ ही साथ कहती हैं कि विडोज के हक के लिए लड़ाई करना है तो उसके साथ साथ और भी कुछ कुरीतियाँ हैं जिसको हमें रिफॉर्म करने की जरूरत है, जो कि चाइल्ड मैरिज है, बाल विवाह है, पोलीगैमी है, अर्थात एक पुरुष बहुत सारे विवाह कर रहा है। साथ ही साथ महिलाओं को रोका जाना पुनर्विवाह करने से, जो विधवाएँ हैं, ये जो है एक समाज में इविल्स हैं और ये महिलाओं को ओप्रेस कर रहे हैं और इन्हें रिफॉर्म करने की जरूरत है। तो ये चार पाँच मुद्दे इनके लिए काफी अहम हो जाते हैं और इसके लिए ये काफी ज्यादा काम भी करती हैं।
और इनफैक्ट मैं आपको बता दूँ, इन महिलाओं के लिए इन्होंने काफी ज्यादा काम किया, इसीलिए इनको विमेन ऑफ एक्शन कहा जाता है। देखिए, जितने भी वेस्टर्न चिंतक हुआ करते हैं ना, वह सिर्फ अपने विचार देते हैं कि ऐसा करना चाहिए, ये कर दो, वो कर दो, लेकिन वह अपने से बहुत कम ही ऐसे थिंकर्स होते हैं जो सामने आकर काम करते हैं। लेकिन हमारे जितने भी भारतीय इतिहास में चिंतक हुए, उन्होंने जो बोला कि ऐसे समाज में होना चाहिए, ये रिफॉर्म्स होने चाहिए, ऐसे सुधार होने चाहिए, इसको उन्होंने धरातल पर उतारने में भी कोई कसर नहीं छोड़ी। इसीलिए उनकी इच्छा शक्ति और उनके कार्य दोनों एक दूसरे से मेल खाते हैं। और इसीलिए पंडिता रमाबाई ने भी ठान लिया कि जो ये पैट्रियार्कल स्ट्रक्चर है, ये जो पितृसत्तात्मक समाज की जो ढांचा है, इसको मैं बदल के रहूँगी, मैं महिलाओं को मुक्ति दिलाऊँगी। और वह इसीलिए आवाज बन गई जितने भी दबी कुचली जो महिलाएँ थीं भारत में, जैसे मैं विधवाएँ, जैसे मैं ऐसी महिलाएँ जिनके पति ने उसको छोड़ दिया है, और ऐसी महिलाएँ जिनके साथ जो है शारीरिक तौर पर शोषण हुआ है, जिनके साथ यौन शोषण हुआ है और जिनके लिए कोई खड़ा नहीं होता, और उनके लिए इन्होंने बहुत सारे कार्य किए। अब उन्होंने क्या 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 कार्य किया, तो सबसे पहले इन्होंने कहा कि अगर हमें इस पैट्रियार्कल स्ट्रक्चर को, इस पितृसत्तात्मक समाज को चुनौती देनी है, तो सबसे पहले महिलाओं को हमें फिनेंशियल इंडिपेंडेंस, अर्थात उन्हें आर्थिक तौर पर स्वतंत्र करना होगा। और आर्थिक तौर पर स्वतंत्र करने के लिए उन्होंने कहा कि महिलाओं को जो है बाहर नौकरी करनी चाहिए, उन्हें भी कार्य करना चाहिए। Gender रोल को जो है उसको अबोलिश करना चाहिए कि नहीं, महिला सिर्फ खाना बनाएगी, घर में बच्चों को जन्म देना, बच्चों को पालना और बस घर को व्यवस्थित रहना, यही उनका काम है। इस प्रकार से तो वह पुरुषों पर निर्भर होती हैं। इसीलिए पंडिता रमाबाई ने टू ई फॉर्मूला दिया। पंडिता रमाबाई ने कहा कि हर एक महिला को शिक्षा मिलनी चाहिए और हर एक महिला को रोजगार मिलनी चाहिए। और महिलाओं के लिए टीचर, नर्सेस और डॉक्टर्स की ऐसी कुछ पोस्ट हैं, ऐसी कुछ नौकरियाँ हैं जिन्हें इनमें इक्वल अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए और इन्हें इनफैक्ट प्रमोट करना चाहिए, कुछ आरक्षण देने की भी ये बात करती हैं टीचर्स, नर्सेस और डॉक्टर्स में। अब आगे जो है यह आर्य महिला समाज की स्थापना करती हैं। आर्य महिला समाज एक संस्था है। देखिए एक चीज मैं और आपको बता दूँ, बुक्स में बहुत जगह 1881 में इसका स्थापना लिखा हुआ होता है, लेकिन मैं इस बात को करेक्ट करना चाहूँगा कि इसका जो रियल डेट है वह 23 नवंबर अठारह है, ये सही है। ओके, तो आप इस डेट को ही याद करके चलेंगे। और जो बुक्स 1881 लिखते हैं शायद गलती से लिख देते होंगे, इस चीज को आप जो है क्रॉस कर लेंगे, ये सही नहीं है। तो आर्य महिला समाज की स्थापना करती है 30 नवंबर अठारह में, और करने के बाद ये संस्था का मेन काम होता है कि महिलाओं को शिक्षित करना और साथ ही साथ बाल विवाह के खिलाफ प्रोटेस्ट करना और साथ ही साथ महिलाओं को मोबिलाइज करना, एक साथ उनको अवेयर करना, जागरूक करना कि आपके ये अधिकार हैं और आपको अपने भेदभाव से लड़ना होगा। इनका ये भी एक मानना था कि महिलाओं के लिए एक ये शेल्टर बनाती, कैसे अनाथालय होता है, ऐसी विधवाओं के लिए रहने के लिए घर जगह जिनको निकाल दिया जाता है, ऐसी महिलाओं को जिनको पति घर से मारकर निकाल देते हैं, या विध जो ऐसी महिला जो विधवा हो जाती है तो उसे कोई एक्सेप्ट नहीं करता, तो एक शेल्टर, एक एक हाउस, आप उसको विडो हाउस कह सकते हैं, उनका प्लान था बनाने का। लेकिन उनके पास इतने पैसे नहीं थे कि वह एक विडो हाउस बना सकें या फिर वह एक विमेन शेल्टर बना सके जहां पे ऑपरेस्ड महिलाएं जिनके साथ दुर्व्यवहार हुआ है या जिनके साथ कुछ समस्याएं हैं आकर वहां रह सकें, शिक्षा ग्रहण कर सकें और साथ ही साथ आर्थिक तौर पर मजबूत भी बन सके, कुछ स्किल को सीखकर, कढ़ाई बुनाई या जो भी काम करके वह बेहतर कर सके। लेकिन इसके लिए उनको चाहिए था फिनेंशियल हेल्प, पैसे चाहिए थे और भारत में उनको कोई मदद कर नहीं रहा था, इसीलिए वह इंग्लैंड चली जाती हैं। लेकिन उससे पहले मैं एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट को हाईलाइट करना चाहूंगा। अठारह में ही जिस साल वह आर्य महिला समाज की स्थापना करती हैं, उसी साल जो लॉर्ड रिपन हैं, उस समय जो गवर्नर जनरल हुआ करते थे भारत के, इनफैक्ट इस टाइम में उनको वाइसरॉय कहा जाता था, तो जो लॉर्ड रिपन है वह एडुकेशन कमीशन की स्थापना करते हैं, ये तय करने के लिए कि भारत में शिक्षा व्यवस्था कैसी होनी चाहिए। और इनके जो हेड होते हैं, चेयरमैन होते हैं एडुकेशन कमीशन के, उनका नाम होता है लॉर्ड विलियम हंटर। इसीलिए इस एडुकेशन कमीशन को कभी-कभी हंटर्स एडुकेशन कमीशन भी कहा जाता है। एक चीज मैं और बता दूं, जो हंटर है इसके नाम से एक हंटर कमीशन भी बना था। हंटर कमीशन बना था जलियांवाला बाग में क्या रोल रहा था जनरल डायर, ये सब का जांच करने के लिए बनाया गया था हंटर कमीशन, जलियांवाला बाग जो हुआ था उसके लिए। तो आप कंफ्यूज नहीं करेंगे, दो हंटर कमीशन है, एक हंटर कमीशन तो जलियांवाला बाग के लिए है और एक हंटर कमीशन जिसे हम कहते हैं हंटर कमीशन ऑन एडुकेशन, है ना, इस तरह से कहते हैं, या एडुकेशन हंटर्स कमीशन। तो ये एडुकेशन से जुड़ा हुआ। तो ये जो एडुकेशन कमीशन था इसके सामने पंडिता रमाबाई अपनी टेस्टिमनी, अपने विचार रखती हैं। इनको बुलाया जाता है कि महिलाओं की जो स्थिति है या फिर आप महिलाओं को रिप्रेजेंट करें, महिलाओं के प्रतिनिधि के तौर पर आप बताएं कि आपको क्या चाहिए, जो ब्रिटिश राज्य है उससे आपको क्या चाहिए, महिलाओं की शिक्षा व्यवस्था में क्या होना चाहिए। तो ये कहती हैं पंडिता रमाबाई कि सौ में से निन्यानवे ऐसे पढ़े लिखे पुरुष हैं जो कि महिलाओं को दबा कर रखना चाहते हैं, जो कि नहीं चाहते कि महिलाएं शिक्षित बने।
इस मानसिकता को बदलनी होगी और साथ ही साथ महिलाओं को शिक्षा देना होगा। और इनकी जो बातें हैं वह ब्रिटिश गवर्नमेंट को लगती हैं कहीं ना कहीं। और इसी समय से महिलाओं के लिए भी शिक्षा में बहुत अच्छे अच्छे रिफॉर्म्स लाए जाते हैं ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा। एक्चुअली अच्छे नहीं कह सकते, बट ब्रिटिश गवर्नमेंट जो भी करेगा तो अपना फायदा तो देखेगा ही, है ना, क्योंकि वो जो थी वह बाहरी सरकार थी, वह हमारी अपनी सरकार नहीं थी। लेकिन हाँ, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कुछ हद तक सही करने की कोशिश की महिलाओं की शिक्षा व्यवस्था को, और श्रेय जो है वह पंडिता रमाबाई को जाता है, क्योंकि उन्होंने इतने बेहतर तरीके से महिलाओं का पक्ष रखा कि अंग्रेजी सरकार प्रभावित हुई कहीं ना कहीं। और जैसा कि मैंने आपको बताया, आर्य महिला समाज के जरिए वह बाद में विडो शेल्टर खोलना चाहती थी, विमेन शेल्टर खोलना चाहती थी, उनके लिए पैसे नहीं मिल पा रहे थे उनको, इसीलिए वह सपोर्ट मांगने के लिए इंग्लैंड गई। अठारह सौ तिरासी में इंग्लैंड गई और हम आपको बताए थे कुछ देर पहले कि वहीं इंग्लैंड में वह कन्वर्ट कर जाती है क्रिश्चियनिटी में। तो अठारह सौ तिरासी में वह क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट कर जाती हैं और अपना साइन लिखने लगती हैं मैरी रामा के नाम से, मतलब अब उनका नाम जो क्रिश्चियन नाम था वह मैरी हो जाता है और मैरी रामा के नाम से वह अपना सिग्नेचर करने लगती हैं। इंग्लैंड जाकर वह कोशिश करती हैं कि सर बैटले से भी मिले, पर सर बैट पर सर बैटले भी इनके कोई मदद नहीं कर पाते हैं फिनेंशियली। एक्चुअली यहाँ से इंग्लैंड से इनको कोई मदद नहीं मिलता। मैं बता दूं कि सर बैट जो बैटले थे वह फॉर्मर गवर्नर थे बॉम्बे के, वह कोई मदद नहीं करते और निराश होकर फिर पंडिता रमाबाई जो हैं वह यूएस चली जाती हैं, अमेरिका चली जाती हैं। अमेरिका में उनको रैशल बॉडले इनवाइट करते हैं। ये जो डॉक्टर रैशल बोडले हैं वह डीन होते हैं women's medical college of Pennsylvania. Pennsylvania एक जगह है, स्थान है अमेरिका में, तो वहीं के विमेन मेडिकल कॉलेज के डीन होते हैं डॉक्टर रैशल। और डॉक्टर रैशल इनवाइट करते हैं पंडिता रमाबाई को अमेरिका में। अब क्यों इनवाइट करते हैं, क्या कोई खास मौका था? तो बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है, आपको ध्यान में रखना है। पंडिता रमाबाई की एक कजन होती हैं जिनका नाम रहता है आनंदी बाई जोशी। आनंदी बाई जोशी पहली ऐसी महिला होती हैं जो कि डॉक्टर की पढ़ाई करने अमेरिका जाती हैं। और उस समय इनका जो है ग्रेजुएशन सेरेमनी चल रहा था, मतलब इनको जो है डिग्री दी जाती थी, डिग्री प्रोग्राम था इनका। तो डिग्री दिया जा रहा था, उसका आयोजन हुआ था, तो उसी में इनको बुलाया गया था। डॉक्टर रैशल ने पंडिता रमाबाई को इनवाइट किया डिग्री सेरेमनी को देखने के लिए।
और आपको मैं बता दूं कि जो आनंदीबाई जोशी हैं वह सिर्फ पहली महिला नहीं थी जो कि अमेरिका जाकर डॉक्टरी पढ़ी, बल्कि वह भारत की सबसे पहली महिला डॉक्टर भी थी। मतलब इससे पहले भारत में कोई महिला डॉक्टर थी नहीं। तो आनंदीबाई जोशी का नाम आपको ध्यान में रखना है। ये पहली भारतीय महिला चिकित्सक थी और ये पंडिता रमाबाई की कजन थी और इनके डिग्री सेरेमनी में पंडिता रमाबाई मौजूद थी। इनको बुलाया गया था डॉक्टर रसल के द्वारा, जो कि डीन थे उस कॉलेज के जहां से आनंदीबाई जोशी जो हैं अपनी डॉक्टरेट की पढ़ाई करती हैं, डॉक्टर बनती हैं, मेडिकल डॉक्टर, और इंग्लैंड से रमाबाई यूएस जाती हैं। इतना कहानी समझ में आया? अब जब रमाबाई यूएस जाती हैं तो रमाबाई का जान पहचान होता है बहुत सारे फेमिनिस्ट महिलाओं के साथ, एक फेमिनिस्ट सर्कल के साथ, जो नारीवादी चिंतन वाली महिलाएं हैं वह एक साथ एसोसिएशन में रहती हैं। तो फिलाडेल्फिया और बॉस्टन में उनकी जान पहचान फेमिनिस्ट सर्कल में हो जाती है और वहां पर वह स्थापना करती हैं रमाबाई एसोसिएशन की बॉस्टन में अठारह सौ सतासी में। बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान में रखना है, क्योंकि आपको Gender पर विचार आएगा तो आपको यही सब लिखना है कि उन्होंने क्या-क्या काम किया Gender के लिए। जो भी मैं ऑर्गेनाइजेशंस बता रहा हूँ और जो भी चीजें बता रहा हूँ वही आंसर होगा। और ये जो रमाबाई एसोसिएशन जो बॉस्टन का है, इनसे यह बोलती हैं कि 10 साल तक हमें फिनेंशियल मदद चाहिए, क्योंकि हम महिलाओं के लिए जो ऑपरेस्ड महिलाएं हैं उनके लिए भारत में हम एक, आ, एक हाउस खोलना चाहते हैं, शेल्टर खोलना चाहते हैं। और ये विचार काफी पसंद आता है अमेरिकी महिलाओं को, सपोर्ट करती हैं, अमेरिका से इनको पैसे मिलते हैं और ये भारत लौट जाती हैं। और भारत लौटने के बाद ये फरवरी अठारह सौ नवासी में शारदा सदन की स्थापना करती हैं बॉम्बे में। शारदा सदन का वही मकसद होता है महिलाओं को शिक्षा दीक्षा देना, और शारदा सदन एक तरह से महिलाओं के लिए शेल्टर था जिनके पति छोड़ दिया करते थे या जो विधवाएं थीं जिनके साथ घर में अच्छे से व्यवहार नहीं होता था, या और भी जो पीड़ित महिलाएं थीं वह जाकर वहां रह सकती थीं। पर प्रॉब्लम यहाँ क्या था कि यहाँ पर सभी महिलाएं जो थी ना वो अपने धर्म को फॉलो करने के लिए फ्री थी, लेकिन यहाँ पर उनको क्रिश्चियनिटी पढ़ाया जाता था, वह कंपलसरी था, उनको क्रिश्चियन धर्म के बारे में बताया जाता था। बट ऐसा नहीं है कि फोर्स किया जाता था कि तुम कन्वर्ट हो जाओ। लेकिन ये चीज तिलक को पसंद नहीं आया और तिलक ने इस चीज को अपोज किया। पंडिता रमाबाई का मकसद था कि जो हाई कास्ट वीमेन है, हाई कास्ट विडो वीमेन, जो ऊंचे जातियों की जो विधवाएं होती हैं ना, उनको और ज्यादा कष्ट था, ऐसा पंडिता रमाबाई कहती हैं और ये सच भी है। वह कहती हैं कि जो जाति व्यवस्था है, जाति व्यवस्था में अगर हम देखें तो जो नीचे जातियों में जो महिलाएं हैं जो विधवा बनती हैं उनको कम कष्ट है, और हायर कास्ट में इतने रूल्स रेगुलेशन, इतने आपके धार्मिक बेड़ियां हैं कि हाई कास्ट विंडो जो विडो विमेन है उनको और ज्यादा कष्ट होता है, और हाई कास्ट विडो विमेन के लिए ही उन्होंने शारदा सदन को स्पेशली वहां पे स्टैब्लिश किया था। और उसके बाद वह इसको पूना शिफ्ट कर देती हैं। पूना इसलिए शिफ्ट कर देती हैं क्योंकि वहां पे हाई कास्ट विडो विमेन की संख्याएं ज्यादा होती हैं। ऐसा मत सोचिएगा कि वह जातिवादी थी, हाई कास्ट लो कास्ट करती थी। इनका मानना था कि जो विमेन के साथ तो सबके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, सबके साथ भेदभाव है, लेकिन जो ऊंची जातियों की महिलाएं हैं ना, उनके साथ ज्यादा भेदभाव हो रहा है। शारदा सदन में सबको ही रह सकता था, ऊंचा जात का हो नीचा जात का हो, जाति उसमें कोई कंसिडरेशन नहीं था। पर उन्होंने एक बुक में इस चीज को हाईलाइट किया है बहुत अच्छे तरीके से, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ, the high caste Hindu women. इस पे इन्होंने पूरी तरह से डिस्क्राइब किया है कि किस तरह से हाई कास्ट हिंदू विमेन को और ज्यादा कष्ट है as compare to the low caste Hindu women. मतलब एक तरह से जो पितृसत्तात्मक जो ढांचा है, इनको और ज्यादा प्रताड़ित करता है हाई कास्ट विडो विमेन को, हिंदू विमेन को, जो विधवाएं हैं हाई कास्ट में या फिर महिलाएं हैं। तो इस चीज को मैं यहाँ बस हाईलाइट करना चाहता हूँ, जो कि इंपॉर्टेंट पॉइंट था। अब यहाँ पर क्रिश्चियनिटी की शिक्षा ये सब होती थी, इसीलिए तिलक ने पंडिता रमाबाई को अपोज करना शुरू कर दिया। तिलक ने बोला कि ये एक क्रिश्चियन मिशनरी है, इसका काम है कि ये महिलाओं को कन्वर्ट करके क्रिश्चियन बनाना चाहती हैं। और इसीलिए तिलक उस समय बहुत फेमस थे, बाल गंगाधर तिलक। तो बाल गंगाधर तिलक का तो इन्फ्लुएंस होगा ही, इसीलिए जो महिलाएं हैं, हिंदू महिलाएं, और मेनली जो हाई कास्ट जो हिंदू महिलाएं हैं, वह शारदा सदन से दूरी बनाने रखी। ये रमाबाई के साथ ज्यादा जो है वह इंटरेक्ट नहीं करती थी और दूरी बनाकर रखती थी, ताकि समाज में इनकी बदनामी ना हो, क्योंकि तिलक बिल्कुल ही रमाबाई के खिलाफ थे, क्योंकि वह मानते थे कि ये हिंदुओं को कन्वर्ट कर रही है क्रिश्चियनिटी में, ऐसा उनका कहना था। तो पंडिता रमाबाई का जो ये शारदा सदन है उतना सक्सेसफुल हो नहीं पाया जितना उन्होंने इसके बारे में सोचा होगा। एक चीज मैं यहाँ और हाईलाइट कर दूं कि अठारह सौ नवासी में जिस साल शारदा सदन के शारदा सदन की स्थापना हुई, उसी साल इंडियन नेशनल कांग्रेस की पांचवा अधिवेशन था और उसमें इन्होंने दो मुद्दे को उठाया। चाइल्ड मैरिज, बोला कि महिलाओं का विवाह का उम्र जो है वह बढ़ाना चाहिए, और साथ ही साथ जो विधवाओं का जो हेड शेव कर दिया जाता है, अर्थात उनके जो बाल हैं वह शेव कर दिए जाते हैं, उनको टकला बना दिया जाता है, तो ये जो है ये बहुत ही खराब प्रथा है, इसको बंद करना चाहिए जल्दी से जल्दी।
और इनके बात को सबको एक्सेप्ट करते हैं। एम जी रनाडे इनफैक्ट उनकी सराहना भी करते हैं और इस पर कांग्रेस जो है अच्छे से विचार भी करती है। और बाद में फिर ये सब जो रिफॉर्म्स हैं वो हमारे भारत में आते भी हैं बहुत ही जल्दी ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा। तो इसीलिए ये भी आपको ध्यान में रखना है, एक इंपॉर्टेंट इवेंट होता है। जब इनका बॉम्बे में काफी ज्यादा क्रिटिसिज्म होता है तो ये अपना ध्यान बॉम्बे से हटाती हैं और समाज सेवा का काम में थोड़ा गुजरात के साइड जाती हैं। गुजरात में इनफैक्ट गुजरात क्या पूरे देश में ही अकाल पड़ा हुआ था अठारह सौ छियानवे संतानवे के टाइम में, और लोग भूखमरी से मर रहे थे। उसी समय पंडिता रमाबाई ने एक और जो है ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की, एक और संस्था की स्थापना की जिसका नाम है मुक्ति मिशन अठारह सौ छियानवे में। इसका काम था कि जो भूख से जो बिलख रहे बच्चे हैं या जो भी भूखमरी के हालात में जो लोग हैं उनकी सहायता करना, उनको भोजन देना, ये इनका काम था। लेकिन मैं आपको बता दूँ कि उनके पास कोई आर्थिक जो है मदद नहीं आ पा रहा था और आर्थिक तौर पर उनका ऑर्गेनाइजेशन कमजोर ही था, उतना मजबूत नहीं था, इसीलिए वह अपने ऑर्गेनाइजेशन मुक्ति मिशन का विलय कर देती हैं। इसे जो है विलय कर देती हैं क्रिश्चियन मुक्ति मिशन के साथ। क्रिश्चियन मुक्ति मिशन एक मिशनरियों का एक संस्था था जो वही काम करता था, गुजरात में जो भी भुखमरी से पीड़ित लोग थे उनकी सहायता करता था। तो अपनी मुक्ति मिशन को वह क्रिश्चियन मुक्ति मिशन के साथ जो है विलय कर देती हैं, मतलब उसका उसमें ही जो है उसको समाहित कर देती हैं। आपको पता होगा विलय का क्या मतलब होता है। और बाद में यही क्रिश्चियन मुक्ति मिशन रमाबाई मुक्ति मिशन के नाम से जाना गया उनके सम्मान में, और बाद में फिर इसका नाम फिर से बदलकर पंडिता रमाबाई मुक्ति मिशन रख दिया गया। और इनफैक्ट आज भी पंडिता रमाबाई मुक्ति मिशन इंडिया में और तमाम बहुत सारे देशों में, इनफैक्ट अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया में भी काम कर रहा है। और ये काफ़ी जो महिलाएँ हैं आज भी विधवाओं के लिए काफ़ी ज़्यादा काम कर रहा है। आज भी जो भी पीड़ित महिलाएँ हैं उनकी सहायता करता है, सिर्फ भारत में नहीं बल्कि और भी अन्य देशों में। तो ये आज एक बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है और आप टाइम मिले तो इसके बारे में ज़रूर पढ़ें। और इम्पॉर्टेंट पॉइंट इनके बारे में आपको ध्यान रखना है कि इन्होंने बाइबल को मराठी में ट्रांसलेट किया 1908 में। इनका मकसद था कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं ईसा मसीह के जो विचार हैं, जो क्रिश्चियनिटी का जो फिलॉसफी है, जो दर्शन है, उससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वह जुड़ सकें। साथ ही साथ उन्होंने मुक्ति प्रेयर बेल नाम का एक न्यूज़ लेटर लिखा और उसमें इन्होंने अपना रिसेंटमेंट दिखाया, अपना गुस्सा दिखाया कि किस प्रकार से महिलाओं के प्रति जो है भेदभाव बढ़ता जा रहा है और जिसको समाप्त करने की जल्द से जल्द जरूरत है। उन्होंने काफ़ी कोशिश की लेकिन उतनी कामयाब नहीं हो पाई और इस बात का उनको हमेशा से एक मलाल रहा। और ये मुक्ति प्रेयर बेल नाम के न्यूज़ लेटर में इन्होंने साफ-साफ इस चीज़ को प्रदर्शित भी किया कि वह कितना गुस्सा थी, कितना एंगर में थी ये डिस्क्रिमिनेशन को लेकर। इनकी हेल्थ भी धीरे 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 बिगड़ती जा रही थी। और बाद में फिर क्या होता है कि इनको एक टाइटल दिया जाता है, ये तो मैंने आपको डिस्कस ही नहीं किया। ये 1919 के आसपास में इनको टाइटल दिया जाता है केसरे हिंद का। केसरे हिंद का टाइटल दिया जाता है ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा। इनका जो काम है एडुकेशन में सराहनीय काम है उसके लिए। और फिर तो उनका हेल्थ उस समय ठीक नहीं रहता है और इसीलिए उस केसरे हिंद को रिसीव कौन करता है, तो रिसीव उनकी बेटी करती है मनोरमा। और मनोरमा इनफैक्ट 1921 में इनका भी, मनोरमा का भी तबीयत खराब रहता है, जो उनकी बेटी है, यहाँ आप मनोरमा को देख सकते हैं, ये उनकी बचपन की फोटो है। तो मनोरमा जो है वह 1919 में केसरे हिंद एक्सेप्ट करती हैं पंडिता रमाबाई के बिहाफ में। और मनोरमा भी 40 वर्ष के ही उम्र में अपना देह त्याग कर देती हैं। 1921 में उनकी मृत्यु हो जाती है महज 40 वर्ष के उम्र में। वो भी काफी बीमार चल रही थी, जो कि बेटी थी पंडिता रमाबाई की। और पंडिता रमाबाई भी इस दुख को झेल नहीं पाती हैं, वह अपनी बेटी के मृत्यु से काफी ज्यादा दुख ग्रसित हो जाती हैं और एक साल के उपरांत ही उनकी भी मृत्यु हो जाती है। और 1922 में पंडिता रमाबाई का स्वर्गवास हो जाता है 5 अप्रैल के दिन। और डी के कार्वे में ने अंतिम में मैं कंक्लूड करूंगा, डी के कार्वे जो कि अपने आप में एक बहुत बड़े सोशल रिफॉर्मर थे, इन्होंने भी एडुकेशन के क्षेत्र में काम किया था। इन्होंने एक बार पंडिता रमाबाई के बारे में कहा था कि Pandita Ramabai one of the greatest daughter है मदर इंडिया की, मतलब भारत माता की एक सब में से एक सबसे महान बेटी के तौर पर ये बताते हैं पंडिता रमाबाई को। और इसमें कोई शक की बात नहीं है, पंडिता रमाबाई जितनी तेज महिला थी, गुणवान महिला थी, और जितना इन्होंने प्रयास किया महिलाओं के भेदभाव को समाप्त करने के लिए, ये काफी सराहनीय है। और हमें आज भी इनको ट्रिब्यूट पे करना चाहिए और आज भी इनके जन्मदिन के दिन हमें इन्हें जरूर याद करना चाहिए। कुछ ही दिनों में इनका जन्मदिन आएगा, 23 अप्रैल के दिन। मुझे उम्मीद है कि आप एक बार इनको अपने मन से श्रद्धांजलि जरूर देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो। हाँ, एक चीज मैं और ऐड कर दूं, आप नोट्स परचेस कर सकते हैं Indian Political Thought के आंसर राइटिंग के लिए, और भी जितने भी सेमेस्टर 6 के नोट्स हैं, आपको बस WhatsApp करना है नंबर पे। नंबर है 70610648 और 81। समय 7 बजे शाम से लेकर 8 बजे शाम के बीच में ही मैसेज करना है आपको, क्योंकि आपको इसी समय नोट्स प्रोवाइड कराए जाएंगे। नोट्स पेड होंगे 165, 165 each for both the core papers. बहुत बहुत धन्यवाद।